हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? तो जैसा कि आप सभी को पता है कि 29 सितंबर से पितृपक्ष की शुरुआत हो रही है और हम जानने वाले हैं अपनी राशियों के बारे में कि कौन-कौन सी राशियों के लिए शुभ संयोग बन रहे हैं। पितृपक्ष को पितरों का श्राद्ध कर्म, तर्पण और पिंडदान करने के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। जल्द ही पितृपक्ष की शुरुआत होने जा रही है। जैसा कि आप सभी को पता है कि 29 सितंबर को पितृपक्ष की शुरुआत हो रही है। पितृपक्ष के दौरान बहुत ही शुभ संयोग बन रहा है, जिसके कारण कुछ राशियों का भाग्य उदय होने वाला है। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन सी राशियां हैं जिनका भाग्य उदय होने वाला है। पितृपक्ष की अवधि भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि से लेकर अश्विन माह की अमावस्या तिथि तक रहती है। इस वर्ष पितृपक्ष की शुरुआत 29 सितंबर 2023 से हो रही है, जिसका समापन 14 अक्टूबर 2023 शनिवार के दिन होगा। हिंदू धर्म में पितृपक्ष को श्राद्ध पक्ष के नाम से भी जाना जाता है। इस बार पितृपक्ष को, को कुछ राशियों के लिए बेहद खास माना जा रहा है, क्योंकि इस वर्ष पितृपक्ष पर स्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग एक साथ बन रहा है। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन सी राशियां हैं जिनके लिए शुभ संयोग बन रहे हैं। बात करते हैं मेष राशि वालों को। मेष राशि वालों को तनाव से मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से उनके लिए समय अच्छा रहने वाला है। साथ ही आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। इस दौरान आपके लिए नया व्यवसाय शुरू करना लाभदायक हो सकता है। तो आइए अब दे-, देखते हैं दूसरी राशि कौन सी है। दूसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों को उधार दिया गया धन वापस मिल सकता है। आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। व्यापार में लाभ के योग बनेंगे। आपको हर कार्य में परिवार और मित्रों का साथ मिलेगा। अब बात करते हैं तीसरी राशि कौन सी है। कर्क राशि की बात करते हैं। कर्क राशि वालों के लिए निवेश करने के लिए ये समय काफ़ी शुभ माना जा रहा है। नौकरी से जुड़े जातकों के लिए करियर के क्षेत्र में ये काफ़ी अच्छा रहने वाला है। साथ ही आर्थिक स्थिति में भी सुधार होने वाला है। तो आइए देख लेते हैं चौथी राशि की कौन सी है। चौथी राशि है कन्या। कन्या राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में नए और बड़े पद मिल सकते हैं। यदि आप नई संपत्ति खरीदने की सोच रहे हैं तो ये समय आपके लिए बहुत ही शुभ रहा है, शुभ होने वाला है। तो आइए अब लास्ट राशि की बात करते हैं कि कौन सी राशि है। तो लास्ट वाली राशि है पाँचवें नंबर की कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों को पितृपक्ष के दौरान बन रहे इस खास संयोग में धन की प्राप्ति हो सकती है। नौकरी में बदलाव के लिए ये समय अच्छा है। वैवाहिक जीवन सुख में रहेगा। पितृपक्ष की ये जो पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपके जीवन में क्या बदलाव होने वाले हैं और आपका जीवन कैसा रहने वाला है, ये वीडियो में कोई भी बात आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।